हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK study circle में। दोस्तों, आज है 12 दिसंबर और UK study circle की टीम आज आपके लिए लेकर आई है देश, दुनिया और उत्तराखंड से related top 10 most important current affairs के क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं top 10 most important current affairs को और उनसे रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट्स को। साथ ही हम डीपली डिस्कस करेंगे कल पूछे गए सवाल को और सबसे अंत में होगा क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज का सवाल। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देखें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल UK study circle को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, यदि आप चाहते हैं आज के वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर UK study circle search करके भी हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला सवाल है, उत्तराखंड को साहित्य के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने वाले मंगलेश डबराल का निधन हो गया है, उनका संबंध उत्तराखंड के किस जिले से है? और आपके ऑप्शंस हैं ए पिथौरागढ़, बी उत्तरकाशी, सी टिहरी या फिर डी रुद्रप्रयाग। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी टिहरी। फ्रेंड्स, साहित्यकार मंगलेश डबराल का जन्म टिहरी के चंबा ब्लॉक में काफलपानी गांव में 1948 में हुआ था। दोस्तों, कोरोना संक्रमण के कारण 9 दिसंबर 2020 को उनका निधन हो गया है। फ्रेंड्स, वर्ष 2000 में उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। फ्रेंड्स, इनके कुछ प्रमुख काव्य संग्रह पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं, आवाज भी एक जगह है और नए युग में शत्रु है। साथ ही इनके कुछ गद्य संग्रह हैं कवि का अकेलापन और लेखक की रोटी। तो दोस्तों, इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे दूसरे सवाल की ओर। सिनेमोमम मालाबाथरम निम्न में से किसकी एक प्रजाति है? और आपके ऑप्शंस हैं ए तेजपत्ता, बी धनिया, सी इलायची या फिर डी बादाम। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी तेजपत्ता। फ्रेंड्स, सिनेमोमम मालाबाथरम तेजपत्ता की एक प्रजाति है। दोस्तों, तेजपत्ते का उपयोग मसाले और खुशबू के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, तेजपत्ते में भरपूर मात्रा में antioxidant, copper, potassium, calcium, manganese, selenium, iron आदि तत्व पाए जाते हैं। साथ ही तेजपत्ता पेट की समस्याओं जैसे कब्ज, एसिडिटी, मरोड़ आदि के साथ ही डायबिटीज तथा किडनी से संबंधित समस्याओं में भी लाभदायक है। दोस्तों, उत्तराखंड में नैनीताल का भुजिया घाट क्षेत्र तेजपत्ता जोन के रूप में जाना जाता है। यहाँ शुद्ध जैविक तेजपत्ते का उत्पादन होता है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे तीसरे सवाल की ओर। तो दोस्तों, आज का तीसरा सवाल है, जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान राज्य में कहाँ स्थापित है? और आपके ऑप्शन हैं A Gairsain, B Premnagar, C Ranikhet या फिर डी गोपेश्वर। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी Gopeshwar. Friends, herbal research and development institute HRDI उत्तराखंड मेडिसिनल प्लांट बोर्ड की एक नोडल एजेंसी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में गोपेश्वर चमोली जिले में की गई थी। दोस्तों, मेडिसिनल और एरोमेटिक प्लांट्स के विकास, संरक्षण और संवर्धन के लिए इसकी स्थापना की गई थी। फ्रेंड्स, एचआरडीआई का लक्ष्य उत्तराखंड को हर्बल स्टेट के रूप में विकसित करना है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे चौथे सवाल की ओर। उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का गठन कब किया गया था? और आपके ऑप्शन हैं ए तेरह मार्च 2014, बी सत्रह अप्रैल 2017, सी दस जनवरी 2001 या फिर डी नौ नवंबर 2000। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी तेरह मार्च 2014। फ्रेंड्स, उत्तराखंड राज्य विधानसभा द्वारा 4 अक्टूबर 2011 को सेवा का अधिकार अधिनियम बनाया गया था। फ्रेंड्स, इस अधिनियम के तहत 13 मार्च 2014 को राज्य सेवा अधिकार आयोग का गठन किया गया। फ्रेंड्स, इस आयोग में एक मुख्य आयुक्त और दो आयुक्त होते हैं। इसके वर्तमान मुख्य आयुक्त एस राधास्वामी हैं और इसके प्रथम मुख्य आयुक्त आलोक कुमार जैन थे। फ्रेंड्स, इस आयोग का मुख्य उद्देश्य सरकार द्वारा विभागों के माध्यम से दी जा रही सेवाओं को समय सीमा में उपलब्ध कराना है। तो दोस्तों, इसी के साथ शुरू करते हैं आज का हमारा पांचवा सवाल। हाल ही में किस राज्य में टाइगर सफारी योजना का शिलान्यास किया गया है? और आपके ऑप्शंस हैं A Madhya Pradesh, B Rajasthan, C Uttarakhand या फिर डी उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी Uttarakhand. Friends, central zoo authority of India और राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण से मंजूरी मिलने के बाद कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के पाखरो में उत्तराखंड के वन मंत्री डॉक्टर हरक सिंह रावत द्वारा टाइगर सफारी योजना का शिलान्यास किया गया है। दोस्तों, एक वर्ष पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। यह विश्व स्तरीय टाइगर सफारी स्थल 106 हेक्टेयर भूमि पर करीब 26 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा। दोस्तों, इस योजना से उत्तराखंड में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं आज के छठे सवाल की ओर। इंटरनेशनल माउंटेन डे कब मनाया जाता है? और आपके ऑप्शन हैं ए 10 दिसंबर, बी 11 दिसंबर, सी 1 दिसंबर या फिर डी 8 दिसंबर। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी 11 दिसंबर। फ्रेंड्स, हर साल 11 दिसंबर को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस इंटरनेशनल माउंटेन डे मनाया जाता है। दोस्तों, पर्वतीय क्षेत्रों के विकास, पहाड़ों की समृद्ध जैव विविधता संरक्षण और जागरूकता के उद्देश्य से 11 दिसंबर 2003 से संयुक्त राष्ट्र द्वारा यह दिवस मनाया जा रहा है। फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा वर्ष 2002 को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत वर्ष घोषित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस 2020 की थीम है पर्वतीय जैव विविधता। दोस्तों, इसकी पिछले वर्ष यानी 2019 की थीम थी यूथ ऑन माउंटेन मैटर्स। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ शुरू करते हैं आज का हमारा सातवां सवाल। हाल ही में किस देश द्वारा पहली बार परमाणु संचालित कृत्रिम सूर्य H L two M tokamak reactor को सफलतापूर्वक सक्रिय किया गया है? और आपके ऑप्शन हैं ए अमेरिका, बी रूस, सी जापान या फिर डी चीन। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी चीन।
फ्रेंड्स, चीन ने हाल ही में 4 दिसंबर को नाभिकीय संलयन पर आधारित H L two M tokamak reactor को सक्रिय किया है। दोस्तों, इस रिएक्टर द्वारा उत्पादित प्रचंड गर्मी और शक्ति के कारण इसे कृत्रिम सूर्य कहा जाता है। फ्रेंड्स, इस रिएक्टर द्वारा उत्पादित ऊर्जा 150 मिलियन सेल्सियस से अधिक तापमान तक पहुंचती है, जो कि सूर्य के कोर की तुलना में लगभग 10 गुना अधिक गर्म है। दोस्तों, चीन ने अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर ITER परियोजना के साथ काम करके यह परमाणु रिएक्टर विकसित किया है। फ्रेंड्स, इस संगठन में परमाणु शक्ति वाले कई देश शामिल हैं। वैज्ञानिकों वैज्ञानिकों का लक्ष्य इस रिएक्टर से एक शक्तिशाली स्वच्छ ऊर्जा स्रोत को उत्पन्न करना है। फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे आठवें सवाल की ओर। विश्व मानवाधिकार दिवस हाल ही में किस दिन मनाया गया? और आपके ऑप्शन हैं ए 10 दिसंबर, बी 11 दिसंबर, सी 12 दिसंबर या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी 10 दिसंबर। फ्रेंड्स, विश्व मानव मानवाधिकार दिवस वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। 10 दिसंबर 1948 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व मानवाधिकार का सार्वभौमिक घोषणा पत्र जारी किया गया था। दोस्तों, 1950 से संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को विश्व मानवा मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी। फ्रेंड्स, भारत में 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानबे से मानवाधिकार कानून अमल में लाया गया और 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया। फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद United Nations Human Rights Council UNHRC की स्थापना संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2006 में की गई थी। फ्रेंड्स, यूएनएचआरसी ने 1946-47 में स्थापित मानवाधिकार आयोग का स्थान लिया। दोस्तों, विश्व मानवाधिकार दिवस 2020 की थीम है recover standards for human rights. तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं आज के नवे सवाल की ओर। देश भर में पब्लिक इंटरनेट हेतु भारत सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है? और आपके ऑप्शंस हैं A PM public net, B PM India net, C PM Vaani या फिर डी पीएम इंटरनेट। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी पीएम वानी। दोस्तों, PM Vaani prime minister wifi access network interface सार्वजनिक वाईफाई नेटवर्क सेवा। पीएम वाणी से देश भर में वाईफाई सेवाओं का बड़ा नेटवर्क तैयार करने में मदद मिलेगी। दोस्तों, पीएम वाणी योजना को सार्वजनिक टेलीकॉम सेवा प्रदाताओं के माध्यम से संचालित किया जाएगा। यह सेवा पब्लिक डाटा ऑफिस पीडीओ के जरिए प्रदान की जाएगी। दोस्तों, यह पीडीओ कोई छोटी बड़ी दुकान या कम्युनिटी सर्विस सेंटर्स हो सकते हैं। पीडीओ के लिए किसी लाइसेंस या पंजीकरण की आवश्यकता नहीं होगी। दोस्तों, पीएम वाणी योजना से देश में एक बड़ी वाईफाई नेटवर्क क्रांति की उम्मीद है।
तो फ्रेंड्स, अब बारी है आज के आखिरी और दसवें सवाल की। इसरो द्वारा मानव रहित मिशन गगनयान में भेजे जाने वाले रोबोट का क्या नाम रखा गया है? तो दोस्तों, आपके ऑप्शन हैं A S P S G, B robo Gagan, C Vyom Mitra या फिर डी रोबो स्पेस। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी व्योम मित्रा। फ्रेंड्स, इसरो द्वारा एक मानवयुक्त गगन गगनयान अंतरिक्ष में भेजे जाने की योजना है। इससे पहले मानव रहित गगनयान के जरिए एक रोबोट व्योम मित्र को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। दोस्तों, यह मिशन 2020 में ही लॉन्च किया जाना था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण अब इसे 2021 के अंत तक लॉन्च किया जाएगा। फ्रेंड्स, इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। फ्रेंड्स, स्थापना के समय इसका नाम अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति था। फ्रेंड्स, इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसके वर्तमान निदेशक के सिवन है। तो दोस्तों, अब बारी है पिछले वीडियो में पूछे गए सवाल की। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में पूछा गया सवाल था, महाकाली शक्तिपीठ किस जिले में स्थित है? और आपके ऑप्शन से ए पिथौरागढ़ में, बी नैनीताल में, सी टिहरी में या फिर डी हरिद्वार में। तो फ्रेंड्स, जिन जिन लोगों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है उनके नाम है सौरभ कुमार, पूजा बोहरा, बिनू जेठी, निक नेगी, अमित नेगी, मन्नू मनोज, सावेज Alam, Ankit Kumar Arya, chemistry with life, Deepak Ghansyal, Mohammad Anas, Jay Adhikari, Vipin Kumar, Deepak Samant, Bhanu Nauliya, Gulam Farid, Preeti Negi, Mahendra Ram, Sunil, Priyanka Patni, Manjeet Bisht, Abdul Hamid, Lakhwinder Singh, Anirudh Sarkar, Uttam Negi, Himanshu colony, Sahib Ahmad, Ravindra Kumar, Sunil Bisht, Deep Bedwal, Deepak Singh, rock life rock life Gujjar, Suman Tamta, Kavita Mehra, Sohail Rana, Ashok Kohli, Naveen Joshi, Babbi Bohra, Vikraj Singh, Jaldeep Chauhan, Ravi Pawar, Jeevan Joshi, Varsha Bhandari, Amit Negi, Dipendra Rawat, Poonam Pant, Rajneesh Rawat, Gokul Pandey और अमर चौहान। तो दोस्तों, आप सभी को UK study circle की ओर से बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी पिथौरागढ़ में। फ्रेंड्स, महाकाली शक्तिपीठ पिथौरागढ़ जिले के गंगोलीहाट में स्थित है। पौराणिक दृष्टि से महत्वपूर्ण यह स्थल हाट कालिका के नाम से विख्यात है। दोस्तों, स्कंद पुराण में मानस खंड में भी इस शक्तिपीठ का वर्णन मिलता है। मान्यता है कि इस मंदिर में मां काली विश्राम करती हैं। फ्रेंड्स, मां काली कुमाऊं रेजिमेंट की आराध्य देवी हैं। दोस्तों, मंदिर के समीप ही चंद शासन के दौरान निर्मित जानवी नौले से देवी की कलश यात्रा निकाली जाती है। तो फ्रेंड्स, अब बारी है क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज के सवाल की। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा सवाल है, उत्तराखंड का गांधी किन्हें कहा जाता है? और आपके ऑप्शंस हैं A Govind Ballabh Pant, B Anusuiya Prasad Bahuguna, C Indramani Badoni या फिर डी हर्षदेव ओली। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही अगर आपको आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल UK study circle को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर आप चाहते हैं आज के वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं।